दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel जिसका नाम है RD Education. दोस्तों, एक बार फिर हम आपके लिए नई वैकेंसी की जानकारी लेकर आए हैं जो कि Rajasthan subordinate and ministerial service selection board की तरफ से है। Rajasthan subordinate ministerial service selection board यानी कि राजस्थान अधीनस्थ और मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड ने 1012 लेबोरेटरी असिस्टेंट यानी कि प्रयोगशाला सहायक के पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और आप इस वैकेंसी में 25 मार्च 2022 से अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या है इस वैकेंसी की पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर ने प्रयोगशाला सहायक के पद पर सीधी भर्ती की अधिसूचना जारी की है, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन 16 मार्च 2022 को जारी हो चुका है और आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं इस वैकेंसी की पूरी डिटेल। दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं क्रमांक संख्या, उसके बाद में पद कोड संख्या, उसके बाद में पद का नाम, पद का विभाग और पदों की संख्या, गैर अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र और कुल पद के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर वन पे प्रयोगशाला सहायक साइंस से। विभाग का नाम है माध्यमिक शिक्षा विभाग, गैर अनुसूचित क्षेत्र टोटल 218 पद, अनुसूचित क्षेत्र के 243 पद हैं, कुल मिलाकर 461 पदों पर वैकेंसी है। नंबर सेकंड, प्रयोगशाला सहायक साइंस से कृषि विभाग में गैर अनुसूचित क्षेत्र की 15 वैकेंसी, अनुसूचित क्षेत्र की एक और इस तरह से कुल मिलाकर कुल पद 16 हैं। नंबर थर्ड, प्रयोगशाला सहायक साइंस कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय विभाग का नाम दो सौ बयासी गैर अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र में 26 और कुल पद हैं 308। नंबर फोर, प्रयोगशाला सहायक साइंस विभाग का नाम है राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला, गैर अनुसूचित क्षेत्र में 14 पद हैं और कुल पद हैं 14। नंबर फाइव, कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक साइंस से विभाग का नाम है राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला, गैर अनुसूचित क्षेत्र में 48 पदों पर वैकेंसी है और टोटल है 48। नंबर सिक्स, प्रयोगशाला सहायक भूगोल से विभाग का नाम है कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय, गैर अनुसूचित क्षेत्र के 123 पदों पर वैकेंसी है, अनुसूचित क्षेत्र के 5 और कुल पद हैं 128। नंबर सेवन, प्रयोगशाला सहायक गृह विज्ञान विभाग का नाम है कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय, गैर अनुसूचित क्षेत्र में 35 वैकेंसी है और अनुसूचित क्षेत्र में 2 और कुल पद है 37। इस तरह से प्रयोगशाला सहायक की पोस्ट के लिए 1012 टोटल वैकेंसी निकाली गई है राजस्थान अधीनस्थ और मंत्रालय चयन सेवा बोर्ड की तरफ से। चलिए जानते हैं बाकी की डिटेल।
दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं आवेदन एवं परीक्षा शुल्क के बारे में। आवेदक अपनी श्रेणी के अनुरूप निम्नानुसार शुल्क राज्य के निर्धारित ई मित्र कियोस्क या जन सुविधा केंद्र यानी कि सीएससी के माध्यम से चयन बोर्ड को भेज सकते हैं, जिसमें नंबर वन, सामान्य वर्ग व क्रीमीलेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक हेतु साढ़े चार सौ रुपये एप्लीकेशन फीस ली जाएगी। नंबर सेकंड, राजस्थान के नॉन क्रीमीलेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आवेदक हेतु तीन सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस ली जाएगी। नंबर थर्ड, समस्त विशेष योग्यजन तथा राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आवेदक हेतु दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस ली जाएगी। और नंबर फोर, कार्मिक विभाग के परिपत्र क्रमांक दिनांक 2 मई 2018 के अनुसार सभी वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जिनके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम है, उनके लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के समान ही परीक्षा शुल्क दो सौ पचास रुपए देय होगा। अब इसमें तीन नोट दिए गए हैं, जिसमें नंबर वन, राजस्थान राज्य से भिन्न अन्य राज्यों के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को सामान्य वर्ग का अभ्यर्थी माना जाएगा। ऐसे आवेदकों को सामान्य अभ्यर्थियों के लिए निर्धारित परीक्षा शुल्क देना होगा। यानी कि राजस्थान से जो अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हैं उन्हें साढ़े चार सौ रुपये एप्लीकेशन फीस देनी होगी। नंबर सेकंड, फीस एक बार जमा होने पर वापस नहीं की जाएगी। और नंबर थर्ड, सभी वर्ग के ऐसे अभ्यर्थी जिनके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम है तथा वे परीक्षा शुल्क दो सौ पचास रुपए ही जमा कराते हैं, ऐसे अभ्यर्थी अपने परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए से कम होने का सक्षम प्राधिकारी द्वारा आय प्रमाण पत्र पात्रता की जांच एवं दस्तावेजों के सत्यापन के समय आवश्यक रूप से प्रस्तुत करना होगा। यानी कि अगर आपके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख रुपए है और दो सौ पचास रुपए एप्लीकेशन फीस जमा करते हैं तो उसके साथ में परिवार की वार्षिक आय का प्रमाण पत्र आपको प्रस्तुत करना होगा। चलिए बात करते हैं प्रवेश पत्र के बारे में। तो बोर्ड द्वारा समस्त अभ्यर्थियों को बोर्ड की वेबसाइट के माध्यम से ही ऑनलाइन प्रवेश पत्र जारी किए जाएंगे। बोर्ड द्वारा डाक से कोई भी प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा। बोर्ड की वेबसाइट पर प्रवेश पत्र जारी किए जाने की सूचना समाचार पत्रों एवं वेबसाइट के माध्यम से जारी की जाएगी। आवेदक अपना प्रवेश पत्र वेबसाइट से प्राप्त करने हेतु आवेदन पत्र क्रमांक एवं जन सुविधा केंद्र यानी कि सीएससी पर फीस जमा कराने का टोकन नंबर ध्यान रखें और उपलब्ध संसाधनों एवं सुविधा के आधार पर प्रवेश पत्र संबंधी सूचना आवेदक के ईमेल आईडी एवं मोबाइल नंबर पर भेजी जाएगी। दोस्तों, अब यहाँ पर कुछ नोट दिए गए हैं, जिनमें से नंबर वन है, लंबवत रूप से आरक्षित पदों में क्षैतिज रूप से आरक्षित पद शामिल हैं। नंबर सेकंड, महिला, भूतपूर्व सैनिकों, उत्कृष्ट खिलाड़ी, विशेष योग्यजनों एवं प्रयोगशाला बालकों, सेवकों के लिए आरक्षित पदों का आरक्षण क्षैतिज यानी कि हॉरिजॉन्टल से होगा। नंबर थर्ड, राजस्थान शिक्षा सेवा नियम 2021 में दिए गए प्रावधानों के अनुसार माध्यमिक शिक्षा विभाग के सीधी भर्ती द्वारा भरे जाने वाले प्रयोगशाला सहायक के पदों से साढ़े बारह परसेंट पद स्कूल शिक्षा विभाग में उन प्रयोगशाला बॉय कर्मचारियों में से जो संवर्ग में पदों को संस्थायी रूप से धारण कर रहे हैं, इन नियमों के अधीन ऐसी भर्ती के लिए अन्यथा पात्र पाए जाने के अध्याधीन रहते हुए भरे जाएँगे। नंबर फोर, गैर अनुसूचित क्षेत्र की रिक्तियों के विरुद्ध अनुसूचित क्षेत्र के निवासी भी आवेदन कर सकते हैं। यदि अभ्यर्थी का चयन अनुसूचित क्षेत्र एवं गैर अनुसूचित क्षेत्र दोनों में होता है तो अभ्यर्थी को दस्तावेज़ सत्यापन के समय अपना लिखित में ऑप्शन प्रस्तुत करना होगा कि वो अनुसूचित क्षेत्र एवं गैर अनुसूचित क्षेत्र दोनों में से किस क्षेत्र में अपना चयन चाहता है तथा किस क्षेत्र के अपने चयन को निरस्त करवाना चाहता है। ऑप्शन प्रस्तुत नहीं करने की स्थिति में अभ्यर्थी का अंतिम चयन अनुसूचित क्षेत्र में माना जाएगा। नंबर फाइव, अनुसूचित क्षेत्र के उक्त रिक्त पदों के लिए केवल राजस्थान राज्य के अनुसूचित क्षेत्र के स्थानीय निवासी ही आवेदन कर सकते हैं। अनुसूचित क्षेत्र के आवेदक ऑनलाइन आवेदन में अनुसूचित क्षेत्र के कॉलम में स्पष्ट रूप से अंकन करें। अनुसूचित क्षेत्र के कॉलम में अंकन नहीं करने की स्थिति में उनके आवेदन पर अनुसूचित क्षेत्र के पदों के लिए विचार नहीं किया जाएगा। नंबर सिक्स, महिला, भूतपूर्व सैनिकों, उत्कृष्ट खिलाड़ी एवं विशेष योग्य जनों के लिए आरक्षित पदों का आरक्षण क्षैतिज यानी कि हॉरिजॉन्टल से होगा। और नंबर सेवन, विज्ञापन जारी होने के उपरांत विज्ञापित पदों की संख्या में कमी या बढ़ोतरी की जा सकती है एवं आरक्षण संबंधी प्रावधानों के संबंध में राज्य सरकार के नवीनतम नियमों के अनुसार परिवर्तन किए जाएँगे। दोस्तों, अब बात करते हैं अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए विशेष निर्देशों के बारे में, जिसमें नंबर वन, अनुसूचित क्षेत्र के उक्त रिक्त पदों के लिए केवल राजस्थान राज्य के अनुसूचित क्षेत्र के स्थानीय निवासी ही आवेदन कर सकते हैं। अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थियों में से ऐसे व्यक्ति अभिप्रेत हैं जो अनुसूचित क्षेत्र के सद्भावी निवासी हैं और जो स्वयं या यदि उनका जन्म 1 जनवरी 1970 के बाद हुआ है तो उनके माता-पिता 1 जनवरी 1970 के पूर्व से अनुसूचित क्षेत्र के सद्भावी निवासी रहे हैं। कार्मिक विभाग की अधिसूचना दिनांक 21 अक्टूबर 2019 के अनुसार इनके अंतर्गत आने वाले किसी व्यक्ति से विवाह द्वारा संबंधित है और वह अपने विवाह के बाद से अनुसूचित क्षेत्र का सद्भावी निवासी है। नंबर सेकंड, अनुसूचित क्षेत्र के लिए अनुसूचित जनजाति एवं अनुसूचित जाति आरक्षण की गणना राज्य सरकार की अधिसूचना संख्या दिनांक चार सात दो हजार सोलह के अनुसार की जाएगी। नंबर थर्ड, अनुसूचित क्षेत्र के लिए कार्मिकों का चयन राजस्थान अनुसूचित क्षेत्र अधीनस्थ मंत्रालय एवं चतुर्थ श्रेणी सेवा नियम 2014 के अधीन होगा, जहाँ पर इन नियमों में स्पष्ट प्रावधान नहीं है कि वहाँ पर संबंधित विभाग के नियमों के प्रावधान लागू होंगे।
नंबर फोर, अनुसूचित क्षेत्र भारत के राष्ट्रपति द्वारा समय समय पर यथा संशोधित अधिसूचना संख्या दिनांक 12 फरवरी 1981 द्वारा घोषित क्षेत्र के क्रम में कार्मिक विभाग ने अपने परिपत्र क्रमांक 1 जून 2018 द्वारा भारत सरकार के विधि एवं न्याय मंत्रालय की अधिसूचना दिनांक 19 मई 2018 के द्वारा अनुसूचित क्षेत्र को विखंडित करते हुए अनुसूचित क्षेत्रों को पुनः परिनिश्चित किया गया है। अनुसूचित क्षेत्र के आवेदकों को सलाह दी जाती है कि वे नवीनतम अधिसूचना में शामिल अनुसूचित क्षेत्रों को ध्यान में रखते हुए ही अनुसूचित क्षेत्र के कॉलम में ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करें। दोस्तों, अब बात करते हैं सैलरी की। तो राज्य सरकार दे सातवें वेतन आयोग के अनुसार प्रयोगशाला सहायक का वेतन पे मैट्रिक्स लेवल एट निर्धारित किया गया है। कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल फाइव निर्धारित है। परिवीक्षा काल में मासिक नियत पारिश्रमिक राज्य सरकार के आदेशानुसार देय होगा, जिनमें कुछ शर्तें हैं। नंबर वन, सीधी भर्ती द्वारा सेवा में नियुक्त परिवीक्षाधीन प्रशिक्षु यानी कि ट्रेनी को परिवीक्षा की अवधि के दौरान मासिक नियत पारिश्रमिक ऐसी दरों पर संदत्त किया जाएगा जो सरकार द्वारा समय समय पर नियत की जाएगी। और नंबर सेकंड, सीधी भर्ती द्वारा सेवा में नियुक्त सभी व्यक्तियों की नियुक्ति दो वर्ष की परिवीक्षा अवधि के लिए की जाएगी। इस अवधि के दौरान पद की वेतन श्रृंखला न देकर राज्य सरकार द्वारा निर्धारित दरों पर नियत पारिश्रमिक देय होगा एवं इसके अतिरिक्त अन्य कोई भत्ते यथा मकान किराया भत्ता, महंगाई भत्ता, शहरी क्षतिपूर्ति भत्ता, विशेष वेतन आदि देय नहीं होंगे। परिवीक्षा अवधि में अन्य सुविधाएं एवं अवकाश आदि राजस्थान सेवा नियमों में निहित संशोधित प्रावधानों के अनुसार देय होगा। परिवीक्षा अवधि की समाप्ति पर पद की वेतन श्रृंखला का न्यूनतम एवं अन्य भत्ते नियमानुसार देय होंगे, वह स्थायीकरण का पात्र होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता की। तो पद कोड एक में माध्यमिक शिक्षा विभाग के प्रयोगशाला सहायक साइंस के लिए वैकल्पिक विषयों के रूप में निम्नलिखित विषयों में से कम से कम तीन विषयों के साथ सीनियर सेकेंडरी सूक्ष्म जीव विज्ञान, जैव प्रौद्योगिकी, जैव रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान और गणित, और साथ में देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी में कार्य करने का ज्ञान एवं राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान होना आवश्यक है। पद कोड सेकंड से पांच तक प्रयोगशाला सहायक व कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक के लिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से विज्ञान विषय के साथ सीनियर सेकेंडरी या उसके समतुल्य परीक्षा पास होना और देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी में कार्य करने का ज्ञान एवं राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान होना आवश्यक है।
इसके बाद पद कोड संख्या सिक्स, प्रयोगशाला सहायक भूगोल के लिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से भूगोल विषय के साथ सीनियर सेकेंडरी या उसके समतुल्य परीक्षा पास होना और साथ में देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी में कार्य करने का ज्ञान एवं राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान। पद कोड सेवन, प्रयोगशाला सहायक गृह विज्ञान के लिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से गृह विज्ञान विषय के साथ सीनियर सेकेंडरी या उसके समतुल्य परीक्षा पास होना और देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी में कार्य करने का ज्ञान एवं राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान होना आवश्यक है। अब बात करते हैं दोस्तों अन्य योग्यताओं के बारे में, जिसमें नंबर वन स्वास्थ्य, प्रयोगशाला सहायक व कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक के पद पर भर्ती के लिए उम्मीदवार अच्छे मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य का होना चाहिए और वो ऐसे किसी मानसिक या शारीरिक दोष से मुक्त होना चाहिए जो कि प्रयोगशाला सहायक व कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक के रूप में उसके कर्तव्यों के कुशल पालन में बाधा डाल सके। यदि वह चयनित कर लिया जाता है तो उसे इसके लिए अपना आरोग्यता प्रमाण पत्र उस जिले के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी या मेडिकल ज्यूरिस्ट द्वारा हस्ताक्षरित प्रस्तुत करना होगा, जिस जिले में सामान्यतः वह निवास करता है। और नंबर सेकंड, चरित्र। सेवा में सीधी भर्ती के लिए आवेदक का चरित्र ऐसा होना चाहिए जिससे कि वह प्रयोगशाला सहायक के पद पर नियुक्ति के लिए योग्य हो सके। उसे सच्चरित्र का प्रमाण पत्र ऐसे विश्वविद्यालय, स्कूल या कॉलेज जहां उसने अंतिम शिक्षा प्राप्त की हो, वहां के प्रधानाचार्य या शिक्षा अधिकारी के द्वारा प्रदत्त प्रस्तुत करना होगा और ऐसे उत्तरदायी व्यक्तियों के प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत करने होंगे जो आवेदन पत्र की दिनांक से छह महीने पहले के न हो और अभ्यर्थी के रिश्तेदारों द्वारा दिए गए नहीं हो। दोस्तों, अब बात करते हैं राष्ट्रीयता की। तो इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट्स भारत का नागरिक हो या नेपाल का प्रजाजन हो या भूटान का प्रजाजन हो या फिर ऐसा तिब्बती शरणार्थी हो जो कि 1 जनवरी उन्नीस सौ बासठ से पहले भारत में स्थायी रूप से बसने के विचार से आया हो या फिर भारतीय मूल का व्यक्ति जो भारत में स्थायी रूप से बसने के विचार से पाकिस्तान, म्यांमार, श्रीलंका, पूर्वी अफ्रीकी देश कीनिया, युगांडा और संयुक्त तंजानिया गणराज्य, जाम्बिया, मालवी, जेर और इथोपिया से भारत में स्थानांतरण कर लिया हो। परंतु शर्त यह है कि नंबर सेकंड से फिफ्थ प्रवर्गों का कोई भी अभ्यर्थी ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जिसके हक में भारत सरकार ने पात्रता प्रमाण पत्र दे दिया हो। ऐसे अभ्यर्थियों के जिनके मामले में पात्रता प्रमाण पत्र आवश्यक है, आयोग या अन्य किसी भर्ती प्राधिकारी द्वारा संचालित किसी परीक्षा में बैठने दिया जा सकेगा या साक्षात्कार के लिए बुलाया जा सकेगा तथा उसे भारत सरकार द्वारा आवश्यक प्रमाण पत्र दिए जाने के अध्यधीन अनंतिम तौर पर नियुक्त भी किया जा सकेगा।
दोस्तों, अब बात करते हैं आयु सीमा के बारे में, यानी कि एज लिमिट के बारे में। तो आवेदक 1 जनवरी 2023 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो तथा 40 वर्ष का नहीं हुआ हो, परंतु राज्य सरकार की अधिसूचना दिनांक 23 सितंबर 2008 के अनुसार जिस भर्ती वर्ग विशेष में सीधी भर्ती के पदों के लिए भर्ती नहीं हुई और यदि कोई आवेदक उस वर्ष की भर्ती में आयु की दृष्टि से पात्र था तो उसे आयु की दृष्टि से पात्र माना जाएगा, किंतु ये छूट तीन वर्ष से अधिक नहीं दी जाएगी। माध्यमिक शिक्षा विभाग, कृषि विभाग, कॉलेज शिक्षा विभाग एवं राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला विभाग द्वारा विगत तीन वर्षों में प्रयोगशाला सहायक भर्ती परीक्षा का आयोजन नहीं होने के कारण आवेदकों को अधिकतम आयु सीमा में तीन वर्ष की और छूट दी जाएगी। उच्चतम आयु सीमा से अन्य विशेष श्रेणियों में छूट निम्न प्रकार से दी जाएगी, जिसमें नंबर वन, अधिकतम आयु सीमा में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों को जो राजस्थान के मूल निवासी हैं उनको पांच साल की छूट दी जाएगी। नंबर सेकंड, राजस्थान वर्ग की महिला अभ्यर्थियों के मामले में पांच वर्ष की छूट दी जाएगी। नंबर थर्ड, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिला अभ्यर्थियों को जो राजस्थान की मूल निवासी हैं उन्हें दस साल की छूट दी जाएगी। और नंबर सेकंड पॉइंट, इस सेवा के किसी पद पर अस्थायी नियुक्त व्यक्ति अगर प्रारंभिक नियुक्ति के समय आयु सीमा में थे तो उन्हें आयु सीमा में समझा जाएगा, चाहे वे विभाग के सक्षम आखिरी उपस्थिति के समय उसे पार कर चुके हों, और यदि वे उनकी प्रारंभिक नियुक्ति के समय इस प्रकार पात्र थे तो उन्हें दो अवसर दिए जाएंगे। नंबर थर्ड पॉइंट, एनसीसी के कैडेट प्रशिक्षकों के मामले में उपयुक्त वर्णित अधिकतम आयु में उनके द्वारा एनसीसी में की गई सेवा की कालावधि के बराबर छूट दी जाएगी, और यदि पारिमाणिक आयु विहित अधिकतम आयु सीमा से तीन वर्ष से अधिक न हो तो उन्हें विहित आयु सीमा में ही समझा जाएगा। नंबर फोर पॉइंट, राजस्थान राज्य के क्रियाकलापों के संबंध में सेवारत कर्मचारी जो अधिष्ठाती यानी कि यानी कि सबस्टेंटिव हैसियत से कार्य कर रहे हैं तो ऊपरी आयु सीमा 40 वर्ष की होगी। पॉइंट नंबर फाइव, भूतपूर्व कैदी जो दंडित होने से पूर्व राज्य सरकार के अधीन किसी पद पर मौलिक रूप से कार्य कर चुका हो और उन नियमों के तहत नियुक्ति के योग्य था, उनके मामले में आयु सीमा लागू नहीं होगी। पॉइंट नंबर सिक्स, उस भूतपूर्व कैदी के मामले में जो अपनी दोष सिद्धि के पूर्व अधिक आयु नहीं था और नियमों के अधीन नियुक्ति के पात्र था, उपरिवर्णित अधिकतम आयु सीमा में उसके द्वारा युक्त कारावास की कालावधि के बराबर की अवधि की छूट दी जाएगी।
Point number seven, released emergency commission officer short service commission सेवा में कमीशन ग्रहण करते समय यदि इस पद के लिए इस प्रकार पात्र थे तो सेवा से रिहा होने के बाद विभाग के समक्ष उपस्थिति के समय चाहे वे आयु सीमा पार कर चुके हों, उन्हें पात्र समझा जाएगा। पॉइंट नंबर एट, आयोग के कार्य क्षेत्र के भीतर न आने वाले पदों पर भर्ती के लिए उन व्यक्तियों की जिनकी रिक्ति के अभाव में या पद की समाप्ति के कारण राज्य सरकार की सेवा से छटनी कर दी गई थी, ऊपरी आयु सीमा 35 वर्ष होगी। लेकिन उन पदों पर जिन पर उनकी छटनी की गई थी, प्रारंभिक नियुक्ति के समय इन नियमों के अधीन विहित अधिकतम आयु सीमा में थे, परंतु ये तब जबकि भर्ती के सामान्य विहित माध्यमों की सम्यक रूप से अनुपालना कर ली जाए और अर्हता, चरित्र, चिकित्सीय आरोग्यता आदि से संबंधित समस्त अपेक्षाओं की पूर्ति कर ली जाए तथा उनकी छटनी शिकायत या उपचार के कारण नहीं हो और वे अंतिम नियुक्ति प्राधिकार द्वारा दिया गया अच्छी सेवाओं का प्रमाण पत्र प्रस्तुत कर सकें। पॉइंट नंबर नाइन, पूर्वी अफ्रीकी देश कीनिया, टांगानिया, युगांडा और जंजीबार से संप्रत्यावर्तित व्यक्तियों के मामले में कोई आयु सीमा नहीं होगी। पॉइंट नंबर टेन, उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध के दौरान पाकिस्तान से विस्थापित व्यक्तियों के मामले में कोई आयु सीमा नहीं दी जाएगी। नंबर इलेवन, विधवाओं और विवाह विच्छिन्न महिलाओं के मामले में कोई आयु सीमा नहीं होगी, किंतु राज्य सरकार द्वारा निश्चित की गई सेवानिवृत्त आयु से उसकी आयु कम हो। पॉइंट नंबर ट्वेल्व, पंचायत समिति तथा जिला परिषदों और राज्य पब्लिक सेक्टर उपक्रम नियमों के कार्यकलापों के संबंध में अधिष्ठाती हैसियत से सेवा कर रहे व्यक्तियों के संबंध में ऊपरी आयु सीमा 40 वर्ष होगी। पॉइंट नंबर थर्टीन, रिजर्विस्टों अर्थात रिजर्व में स्थानांतरित रक्षा कार्मिकों और भूतपूर्व सैनिक कार्मिकों के लिए अधिकतम आयु सीमा 50 वर्ष की होगी। पॉइंट नंबर 14, राजस्थान दिव्यांगजन अधिकार नियम 2021 के नियम सिक्स ए में किए गए प्रावधान के अनुसार संबंधित सेवा नियमों में निर्धारित अधिकतम आयु सीमा में दिव्यांगजनों को पाँच वर्ष की आयु सीमा में छूट दी जाएगी। दोस्तों, अब बात करते हैं पेंशन की। तो इस वैकेंसी में नई भर्ती नियुक्ति होने वाले कर्मचारियों के लिए नियमानुसार अंशदायी पेंशन योजना लागू होगी। दोस्तों, अब बात करते हैं आवेदन शुल्क जमा कराने एवं ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की अवधि के बारे में। तो ऑनलाइन आवेदन पत्र राज्य के निर्धारित ई मित्र कियोस्क, जन सुविधा केंद्र, net banking, ATM cum debit card एवं क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आवेदन शुल्क जमा कराकर दिनांक 25 मार्च 2022 से 23 अप्रैल 2022 को रात के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक बोर्ड की वेबसाइट पर भरे जा सकते हैं। इसके उपरांत लिंक निष्क्रिय हो जाएगा, यानी कि इनएक्टिव हो जाएगा।
दोस्तों, अब बात करते हैं परीक्षा का माह और परीक्षा के दिनांक के बारे में। तो बोर्ड द्वारा प्रयोगशाला सहायक के उक्त पदों पर भर्ती हेतु दिनांक 28 एवं 29 जून 2022 को आवंटित परीक्षा केंद्रों पर आयोजित करवाई जाएगी। इस संबंध में विस्तृत सूचना बोर्ड की वेबसाइट एवं प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से अलग से दी जाएगी। बोर्ड के पास परीक्षा के दिनांक एवं स्थान में परिवर्तन करने का अधिकार सुरक्षित है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रयोगशाला सहायक एवं कनिष्ठ प्रयोगशाला सहायक के पदों हेतु परीक्षा की स्कीम एवं पाठ्यक्रम के बारे में। तो उक्त पदों हेतु परीक्षा की स्कीम एवं विस्तृत पाठ्यक्रम बोर्ड की वेबसाइट www.rsmssb.rajasthan.gov.in पर अलग से उपलब्ध करवा दी जाएगी। तो ये थी दोस्तों Rajasthan subordinate and ministerial service selection board यानी कि राजस्थान अधीनस्थ और मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड के द्वारा निकाली गई 1012 लेबोरेटरी असिस्टेंट यानी कि प्रयोगशाला सहायक के पदों पर सीधी भर्ती की अधिसूचना, जिसमें आप 25 मार्च 2022 से 23 अप्रैल 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं और क्वालिफिकेशन इसमें ट्वेल्थ पास मांगी गई है।